Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 12 vistas बुक से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी से शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। और स्टोरी को मीन्स चैप्टर को हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो को देख सकती हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही कुछ और वीडियोज़ के लिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है। सबसे पहले हम थोड़ा सा स्टोरी के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, जो स्टोरी है वो एक लड़की जिसका नाम जो है शॉर्ट में, तो उसकी कहानी है। उसके डैडी उसे हर रोज़ शाम को या सैटरडे नैप के समय पर उसे एक कहानी सुनाया करते थे। हर बार उनकी जो स्टोरी होती थी उसमें रोजर नाम का एक कैरेक्टर हुआ करता था, तो उसके बारे में वो हर रोज़ उसे कहानी सुनाया करते थे। तो देखिए, उसी पर आपका क्वेश्चन है, what custom did Jack follow in the evening and for Saturday nap. तो देखिए, क्या रिवाज था जैक का, जैक ने क्या रिवाज को अपनाया था जो हर इवनिंग में यानी कि हर एक शाम को जो के सोने से पहले या सैटरडे नैप के लिए वो किया करता था, फॉलो किया करता था। तो ऐसा क्या रिवाज था? तो Jack would tell his 4-year-old daughter Jo a story out of his head in the evening and for Saturday nap. तो देखिए, जो जैक था वो अपनी 4 साल की, उसकी 4 साल की एक बेटी थी जिसे वो कहानी सुनाया करता था हर रोज़ शाम को जब वो सोती थी उससे पहले या फिर सैटरडे नैप के लिए। This custom had begun when she was 2 and now it was nearly 2 year old. तो देखिए, ये जो रिवाज था ये कब शुरू हुआ था? ये तब शुरू हुआ था जब वो 2 साल की थी। It was nearly 2 years old, मतलब जब वो लगभग कितने साल की थी? 2 साल की। तो इससे पता चलता है कि अभी वो कितने साल की होगी, वो 4 साल की है। What was the basic tale underlying each story that Jack told. तो देखिए, हर वो जो कहानी हर रोज उसे सुनाया करता था तो वो मूल रूप से किन चीज़ों पर आधारित हुआ करती थी। तो देखिए, a small creature name Roger had some problem. तो देखिए, कहानी का हर रोज एक ही शीर्षक हुआ करता था कि रोजर नाम का उसमें एक कैरेक्टर होता था जो कि एक क्रिएचर होता था और उसकी अपनी एक कोई प्रॉब्लम हुआ करती थी। ठीक है। He would go to the wise owl. तो देखिए, यहाँ पर एक वाइज यानी कि बुद्धिमान एक आउल भी था। Who told him to go to a wizard. Wizard means होते हैं जादूगर। तो देखिए, जो रोजर होता था ना उसकी एक प्रॉब्लम होती थी, तो वो किसके पास जाता था? आउल के पास जाता था। और आउल उसे बताता था कि तुम्हें किसके पास जाना चाहिए, तुम्हें एक जादूगर के पास जाना चाहिए। The wizard perform a magic spell. Magic spell means जादू का मंत्र। तो देखिए, जो विजार्ड होता था, जादूगर होता था, वो जादू का मंत्र बोलता था।
It solved Roger's problem, और इससे क्या होता था, रोजर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी। He demanded more pennies than Roger had. तो देखिए रोजर के पास जितना पैसा हुआ करता था ना, तो जो विजार्ड था वो उससे ज़्यादा पैसे मांगा करता था। किस लिए मांगता था? क्योंकि उसने उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। Then he directed Roger to the place where extra money could be found. तो देखिए फिर वो उसकी एक और प्रॉब्लम को सॉल्व करता था, क्योंकि उसके पास तो पैसे उतने होते नहीं थे, तो फिर वो उसे ऐसे बताता था कि तुम्हें वहाँ जाना है, वहाँ पर वो उसे पैसे मिल जाया करते थे। Roger felt happy and played many games with other creatures. अब रोजर बड़ा खुश हुआ करता था इसके बाद, और वो दूसरे क्रिएचर्स के साथ बहुत सारे गेम्स खेला करता था। He then went home, और फिर वो घर पर चला जाता था। His daddy arrived from Boston. Boston यहाँ पर एक जगह का नाम दिया गया है। तब तक उसके जो डैडी थे वो बोस्टन से वापस आ चुके होते थे। They had supper, तो उसके बाद वो रात का खाना खाते थे। The story wounds up with the description of the items of the supper. तो देखिए जो कहानी होती थी ना वो कहाँ पर ख़त्म हो जाती थी कि रात के खाने में जो जो वो खाते थे उसके डिस्क्रिप्शन के बारे में ये सारी कहानी ख़त्म हो जाया करती थी। How was the custom of the story telling specially fatiguing on Saturday. तो देखिए ये जो रिवाज था स्टोरी टेलिंग का, ये जो है बहुत थका थका देने वाला होता था सैटरडेज को। ऐसा क्यों होता था, ऐसा क्या था? तो देखिए जो वाज ग्रोइंग अप, अब जो जो थी उसकी बेटी वो बड़ी हो रही थी। She never fell asleep in nap any more, और वो और ज़्यादा मतलब झपकी लेना नहीं चाहती थी, वो सोना नहीं चाहती थी। हर ब्रदर बॉबी, तो देखिए उसके भाई का नाम क्या था, बॉबी था। Who was 2 was already sleep with a bottle, जो 2 साल का था और वो जो है ऑलरेडी सो चुका होता था बोतल के साथ। But Jo would not take her nap like an infant. तो देखिए जैसे इन्फेंट मीन्स होता है शिशु, जिस तरह से शिशु छोटा बच्चा झपकी लेता है, जल्दी जल्दी से सो जाता है, तो अब जो बड़ी हो गई थी वो इस तरह से नहीं सोती थी। The bump her feet made her under the cover were whole way down the bed. तो देखिए वो अपने पैरों से जो बेड था उसके कवर्स थे उसको नीचे गिरा देती थी। Her fat face deep in the pillow, उसका भारी भरकम मोटा सा जो चेहरा था वो पिलो में, यानी कि जो तकिया उसका होता था उसमें गहराई में रहता था। सोन इन the sunshine, और सनलाइट जो कि कहाँ चमकता रहता था, जो रोशनी आती थी विंडो से उससे चमकता रहता था। तो देखिए इस समय सैटरडे की बात है, सैटरडे में उसे सुलाने की कोशिश की जा रही है लेकिन वो सोती नहीं है क्योंकि वो अब एक बहुत ज़्यादा छोटी बच्ची नहीं है, थोड़ी बड़ी हो रही है वो, तो इसलिए वो नहीं सोती है और वो जो है पिलो पर लेटी रहती है और उसका चेहरा जो है चमकता रहता है। The custom seemed futile and specially fatiguing on Saturday. तो देखिए यही कारण था कि वो बड़ी हो रही थी, वो और ज़्यादा सोना नहीं चाहती थी, तो जो फादर थे उसको और ज़्यादा और ज़्यादा कहानी सुनानी पड़ती थी। तो इसलिए ये जो कस्टम था ये व्यर्थ लग रहा था और ये बहुत ज़्यादा थका देने वाला लग रहा था सैटरडे को। Which animal did Joe suggest for the story that day? तो देखिए एक दिन सैटरडे की यहाँ पर बात हो रही है, जो ने किस एनिमल को सजेस्ट किया एज ए हीरो स्टोरी में। What do you know about this new animal? और इस नए एनिमल के बारे में आप क्या जानते हैं? तो देखिए जो सजेस्टेड स्कंक। तो देखिए जो ने एक कैरेक्टर सुझाया जिसका नाम क्या था, स्कंक था। For the story that day, उस दिन जिस दिन की ये स्टोरी बताई जा रही है उस दिन जो ने एक नया हीरो स्टोरी का बताया जिसका नाम स्कंक था। It was a new animal for her, उसके लिए ये एक नया एनिमल था। They must be talking about it at nursery school, शायद उसने जो है नर्सरी स्कूल में उसके बारे में बात की थी। A skunk or a polecat is a small black and white. तो देखिए स्कंक किसे कहा जा रहा है, पोल कैट को बताया जा रहा है जो स्मॉल और ब्लैक होती है, ब्लैक और वाइट होती है, नॉर्दर्न अमेरिका में अमेरिकन एनिमल है जो। It can produce a strong unpleasant smell to defend itself when it is attacked. तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये जो है एक पॉल कैट है, स्मॉल होती है, वाइट और ब्लैक होती है, ये नॉर्थ अमेरिकन एनिमल है और ये जो है बहुत ही भद्दी सी, बहुत ही गंदी सी स्मॉल स्मेल प्रोड्यूस करती है अपने आप को बचाने के लिए जब उसके ऊपर कोई भी दूसरा एनिमल अटैक कर देता है। Why did Roger Skunk go to see the old owl? तो देखिए जो रोजर स्कंक है वो ओल्ड आउल से मिलने के लिए क्यों गया होगा? तो आप सब जानते हैं जैसा कि स्टोरी में बताया कि जो भी कैरेक्टर होता था उसकी कोई प्रॉब्लम होती थी वो आउल के पास जाता था, आउल फिर उसे सजेस्ट करता था कि वो विजार्ड के पास जाता था। तो देखिए यहाँ पर यही क्वेश्चन है कि जो रोजर स्कंक है वो आउल से मिलने के लिए क्यों गया होगा।
तो due to the foul body odour of skunk, तो देखिए जो बॉडी डिओडर था यानी कि बॉडी की जो स्मेल थी स्कंक की वो बहुत ही बेकार थी। Other animal were not interested in playing with him, और जो दूसरे एनिमल्स थे ना वो उसके साथ खेलने में ज़रा भी इंटरेस्टेड नहीं होते थे। But he wanted to play with friends, लेकिन वो जो है फ्रेंड्स के साथ खेलना चाहता था। So Roger Skunk went to the wise owl to get rid of the foul smell. तो देखिए यही कारण था कि वो उस स्मेल से छुटकारा पाना चाहता था। गेट रिड मीन्स होता है छुटकारा पाना, तो वो छुटकारा पाना चाहता था उस बैड स्मेल से, इसीलिए वो वाइज आउल के पास जाता है। How did Joe and Jack react as the new animal was mention. तो देखिए जो का यानी कि बेटी का और जैक का यानी कि डैडी का क्या रिएक्शन था नए एनिमल को मेंशन करने पर। तो देखिए Joe squeeze her eyes shut and smile to be thinking that he was thinking. तो देखिए जो है बड़ी खुश थी, अपनी आंखों को मल रही थी, वो देखती है, वो मुस्कुराती है और ये सोचकर मुस्कुराती है कि उसने जो है एक नए एनिमल को यानी कि एक नए कैरेक्टर को थिंक किया। She open her blue eyes and said firmly skunk. तो देखिए वो क्या करती है, वो अपनी आंखों को ब्लू कलर की जो आंखें थी उनको खोलती है और वो बड़ी ही दृढ़ता से कहती है कि आज का जो कैरेक्टर होगा वो क्या होगा, स्कंक होगा। Having a fresh hero mention stirred Jack to creative enthusiasm. तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि ये जो फ्रेश हीरो आया था ना स्टोरी में, इसकी वजह से जो क्रिएटिविटी थी ना स्टोरी की वो और ज़्यादा बढ़ गई थी। He started telling the story of Roger Skunk that smelled so bad that none of the other little woodland creature would play with him. तो देखिए स्टोरी जो है शुरू होती है, जो जैक होते हैं वो स्टोरी को बताना शुरू करते हैं कि रोजर स्कंक जो था वो बहुत बुरी तरह से बैड स्मेल किया करता था और कोई भी दूसरा जो जंगल का क्रिएचर था उसके साथ नहीं खेलना चाहता था। तो यानी कि नया कैरेक्टर आने के बाद स्टोरी की जो क्रिएटिविटी थी वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did Jack imagine the reaction of Roger Skunk on being universally detested. तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सबके द्वारा रोजर से घृणा की जाती थी, यानी कि जितने भी क्रिएचर थे वो रोजर से घृणा करते थे। इस घृणा किए जाने पर जैक का क्या रिएक्शन था, कि मतलब सबके द्वारा उससे घृणा की जाती थी तो किस तरह से वो रिएक्ट करता है जैक।
Whenever Roger Skunk went out to play, तो जब भी रोजर स्कंक बाहर खेलने के लिए जाता था, all the other teeny animals would cry, जितने भी छोटे एनिमल्स थे वो चिल्लाने लगते थे। क्या कहते थे? ओहो, here comes Roger stinky skunk. तो कहते थे कि ये देखो स्टिंकी स्कंक आ गया है। Then they would run away, फिर वो दूर भाग जाते थे। Roger Skunk would stand there all alone. तो देखिए ऐसे में रोजर स्कंक जो था वो बिल्कुल अकेले खड़ा रह जाता था। Two little round tears would fall from his eyes, और क्या होता था, उसकी आंखों से दो गोल गोल आंसू गिरने लगते थे। Jack would relate all this with zest, remembering certain humiliation of his own childhood. तो ये देखिए यहाँ पर बहुत अजीब सी बात है कि यहाँ पर जो जैक है ना वो अपने बचपन के कुछ अपमानों को याद करता है कि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ करता था, और इस सब को उत्साह के साथ जोड़ देता है, यानी कि वो स्टोरी को और क्रिएटिव बना देता है, यानी कि अपनी कुछ यादें जो हैं वो वहाँ पर जोड़ देता है उस कैरेक्टर के साथ और ज़्यादा क्रिएटिव उस स्टोरी को बना देता है। How do you think did Joe identify with Roger Skunk, the victim of the hatred of other creatures? तो देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको क्या लगता है या आप क्या सोचते हैं कि जो ने जो दूसरे प्राणी थे और वो रोजर स्कंक से घृणा करते थे उसके साथ अपनी पहचान कैसे बनाई, किस तरह से वो उससे जुड़ती है। तो देखिए Joe seemed to share the pleasure and pain of the hero of the story. तो देखिए क्या लगता है कि जो हीरो के साथ सुख दुख बांटती हुई नजर आती है, कैसा लगता है कि हीरो के सुख और दुख को बांटती हुई नजर आती है, क्यों पता चलता है वो हम देखते हैं। Roger so complete was her identification that the mention of tears in Roger's eyes brought tears in her eyes. तो देखिए जैसे ही स्टोरी में बताया गया है कि पता चलता है ना कि रोजर की आंखों से आंसू गिरने लगे, तो ये सुनकर जो के आंखों से भी आंसू गिरने लग जाते हैं। हर माउथ ड्रॉप्ड डाउन, वो अपना फेस लटका लेती है। And her lower lips bent forward, और जो नीचे का उसका होठ है वो आगे की तरफ झुका लेती है, जैसे बच्चे रोने की पोजीशन बना लेते हैं। Jack's finger traced the course of a tear along the side of her nose. तो देखिए जैक भी इस चीज़ को देखता है। जैक क्या करता है, जब उसकी नाक के पास अपनी फिंगर रखता है तो वो देखता है कि उसकी आंखों से आंसू निकले हैं।
Which two opposite force act on Jack while he was telling Joe a story about little skunk. तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सी दो विपरीत ताकतों ने, अपोजिट फोर्स यानी कि कौन सी दो विपरीत ताकतों ने जैक पर काम किया जब वो जो को कहानी सुना रहा था। तो देखिए जब वो अपनी बेटी को कहानी सुना रहा था तो कौन सी दो अलग अलग ताकत देखने के लिए मिलती हैं। Jack was happy that he was telling Jo something true. तो जैसा हमने अभी पढ़ा कि वो अपनी कुछ स्टोरी जो है वहाँ पर जोड़ता है, कुछ यादें रखता है। तो जैक बड़ा खुश था कि आज वो जो को कुछ सच्चाई बता रहा है। समथिंग she must know, और कुछ ऐसा जो कि उसे जानना चाहिए। He had no wish to hurry on. तो देखिए वो बिल्कुल भी जल्दी में नहीं है, वो नहीं चाहता है कि वो जल्दी से इस बात को, स्टोरी को ख़त्म कर दे। But just then a chair scraped down stairs. तो देखिए जब भी क्या होता है तभी जो है नीचे से, यानी कि जहाँ पर वो है उसके नीचे वाले फ्लोर से चेयर के खिसकने की, घसीटने की आवाज़ आती है। He realise that he must get down to help his wife. तो देखिए तभी उसे एहसास होता है कि उसे तो अपनी पत्नी की मदद करने के लिए नीचे जाना चाहिए। क्लेयर, तो देखिए यहाँ पर क्लेयर कौन है, उसकी पत्नी का नाम है। Claire to paint the wood work in the living room. और उसे याद आता है कि क्लेयर क्या कर रही है, जो लिविंग रूम में वुड वर्क यानी कि लकड़ी का काम जो हो रहा है उस पर वो पेंट कर रही है। Thus the interest of daughter and wife pulled him in the different direction like two opposite force. तो देखिए यही दोनों चीज़ें, एक तरफ तो वो अपनी बेटी की तरफ ध्यान देता है, दूसरी तरफ वो अपनी पत्नी की तरफ ध्यान देता है, दोनों का काम उसे करवाना है। तो इस तरह से दो अपोजिट फोर्स जो हैं अलग अलग डायरेक्शन में उसका ध्यान खींचती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, आगे जो बाकी क्वेश्चन आंसर हैं उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिए लास्ट 10 क्वेश्चन देख लेते हैं। This was a new phase, phase means होता है चरण, ठीक है। तो ये एक न्यू फेज था। जस्ट this last month, और ये लास्ट ही मंथ की बात थी, और रियलिटी फेज, और ये वास्तविकता का फेज था। What do you learn about Joe's reality phase. तो देखिए जो क्या समझती थी वास्तविकता के बारे में, सच्चाई के बारे में, जो क्या सीखती है, क्या समझती है। How did her parents try to convince her, और उसके जो पेरेंट्स होते हैं उसे किस तरह से मनाते हैं, किस तरह से समझाते हैं ये सारी चीज़ें। तो देखिए Jo would ask if the magic spell were real. तो देखिए जैसे वो कहानी सुनती है तो वो सुनती है कि मैजिक स्पेल से कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो वो क्या पूछती है, वो सच्चाई जानना चाहती है। वो पूछती है कि क्या ये जो जादू के मंत्र होते हैं ये बिल्कुल सही होते हैं, वास्तविक होते हैं ये। When Jack told her that spider, मतलब ये उसके जीवन की बात बताई जा रही है कि वो अभी क्या सोचती है। तो देखिए सबसे पहले तो वो क्वेश्चन उठाती है कि ये जो मैजिक स्पेल होते हैं क्या ये ट्रू होते हैं, रियल होते हैं। फिर दूसरा क्वेश्चन देखिए, when Jack told her, जब जैक ने उसे ये बताया that spider eight bugs, कि स्पाइडर जो है बग्स को खाती है। She would turn to her mother and ask if that was really so. तो वो अपनी मदर के पास जाती है कंफर्म करने के लिए कि क्या ये बिल्कुल सही है। When clear यानी कि उसकी mother, when Claire told her God was in the sky and all around them. तो देखिए जब उसकी मदर उसे ये बताती है कि भगवान कहाँ है, आकाश में है और हमारे चारों तरफ है। She would turn to her father, तो वो किसकी तरफ जाती है, अपने पिता की तरफ जाती है। टू नो the reality, उस वास्तविकता को जानने के लिए। Jack tried to convince her by saying they are real in the story. तो देखिए जैक जो है उसे ये समझाने की, ये बताने की कोशिश कर रहा है कि इस स्टोरी में ये बिल्कुल सही होते हैं, यानी कि जो हम कहानी सुन रहे हैं उसमें ये वास्तविक होते हैं, चाहे वैसे रियल में ये सही हो या ना हो, लेकिन जो स्टोरी बताई जा रही है स्टोरी में ये बिल्कुल रियल होते हैं। तो यहाँ पर जो है अभी काफ़ी क्वेश्चन करने लग जाती है और वो सच्चाई जानना चाहती है। तो आज की वीडियो को हम यहीं करते हैं कंप्लीट। आगे के जो क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। I hope सभी क्वेश्चन आंसर आपको समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए bye bye and take care.